हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Ghar Ki Rasoi में। आज हम बनाएंगे आंवले और मिर्च की चटनी की रेसिपी। झटपट बनने वाली ये चटपटी चटनी अगर आप रोटी के साथ खाएंगे तो आपको सब्ज़ी की ज़रूरत महसूस नहीं होगी। तो आइए बनाते हैं ये चटपटी चटनी। तो इसके लिए मैंने 5-6 आंवले लिए हैं मीडियम साइज़ के, Hara dhaniya लिया है, एक छोटा चम्मच मेथी दाना लिया है, एक छोटा चम्मच चना दाल, एक छोटा चम्मच उड़द दाल ली है, एक छोटा चम्मच शक्कर ली है, 2 खड़ी सूखी लाल मिर्च ली है, 8 से 10 मैंने करी पत्ते लिए हैं और 5-6 मैंने हरी मिर्च ली है और थोड़ा हींग पाउडर लिया है। सबसे पहले हम आंवले को अच्छे से धो के पोंछ लेंगे और इसके बारीक टुकड़े कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने इसके बारीक टुकड़े कर लिए हैं। अब मैंने कढ़ाई में 2 छोटा चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हम राई डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच। राई अच्छे से तड़क जाए तो हम इसमें एक छोटा चम्मच जो हमने मेथी दाना लिया था वो डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच उड़द दाल डाल देंगे। अब डालेंगे एक छोटा चम्मच चना दाल। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें खड़ी लाल मिर्च जो हमने ली थी 2 सूखी हुई वो डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें 1/4 टीस्पून के करीब हींग पाउडर डाल देंगे। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें कटे हुए आंवले जो 5-6 आंवले हमने लिए थे वो मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद अब इसमें 8 से 10 जो करी पत्ते हमने लिए थे वो डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। 5-6 हरी मिर्च जो मैंने ली थी वो डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसे कवर करके हमें धीमी गैस पे 5 मिनट तक पका लेना है। 5 मिनट बाद देखेंगे हमारा Aawala अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, सारे मसा-, मसाले अच्छे से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें एक छोटा चम्मच जो हमने शक्कर ली थी वो डाल देंगे। शक्कर डालने के बाद लास्ट में हम इसमें Hara dhaniya डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद 2 मिनट के लिए हम इसे कवर करके बहुत ही सीम गैस पे पकने देंगे। एकदम धीमी करनी है गैस और इसे पकने देना है 2 मिनट के लिए।
दो मिनट बाद देखेंगे Aawala और सारे मसाले अच्छे से आपस में लिपट चुके हैं, अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, मसाले भी अच्छे भून चुके हैं। तो हम गैस बंद कर देंगे और मिश्रण को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के लिए मैं इसे प्लेट में निकाल रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मिश्रण ठंडा हो चुका है। तो हम इस, इसे हम मिक्सर के जार में डालेंगे और इसका दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। तो देखिए मैंने इसका दरदरा सा पेस्ट बना लिया है। तो हमारी चटनी तैयार है, आंवले और मिर्च की चटनी तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आंवले और मिर्च की ये चटपटी चटनी की रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताएं। मेरा वीडियो अगर पसंद आए, आए तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।